अव्यक्त शिक्षाओं का अनमोल ये खजाना, हर दिल पे लिख दिया है, हर दिल पे लिख दिया है जिंदगी का अफसाना। Amulya Ratan, Amulya Ratan, Amulya Ratan.
यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। Godlywood studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। परमपिता परमात्मा को हम सतगुरु अकाल मूर्त भी कहते हैं। सतगुरु अर्थात जो हमें अंधकार से प्रकाश की ओर ले चले। सतगुरु अर्थात जो हमें मुक्ति व जीवन मुक्ति की सच्ची राह बताए, जो हमारे जीवन को वरदानों से भरपूर कर दे। परम सतगुरु परमात्मा द्वारा प्राप्त अविनाशी वरदानों व मंत्रों को आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा समझेंगे और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। फिर सब आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
तो सब आज हम बात करेंगे 4 जनवरी 1982 के महावाक्यों पर, जिसका टॉपिक है सतगुरु का प्रथम वरदान मनमना भव। तो सब परमात्मा स्टार्टिंग में बच्चों के खुशी के गीत सुन रहे हैं और परमात्मा कहते हैं कि यह गीत कानों से नहीं सुनेंगे, लेकिन मन के गीत मन से ही सुनेंगे। मनमना भव हुए और गीत गाना व सुनना शुरू हुआ। मनमना भव इस महामंत्र के वरदानी तो सभी बन गए। सतगुरु के बने तो सतगुरु द्वारा पहला पहला वरदान क्या मिला? मन मना भव। तो सब ये जो सुंदर गीत है जो मन से सुनते हैं, इसको थोड़ा और एक्सप्लेन करें।
परमात्मा के बच्चे हम बने और यही मंत्र हमें सतगुरु के द्वारा मिला कि बच्चे मन मना भव, मन को मेरे में लगाओ। तो जब हम मन को परमात्मा में लगाते हैं, उनकी याद में रहते हैं, तो अंदर अंदर से खुशी खुशी से उनके गीत गाते हैं कि बाबा आप मिल गए, जिसको हम इतना समय से ढूंढ रहे थे, जिसको पाना था वो पा लिया, मिल गया, तो अंदर से खुशी के गीत ही निकलते हैं। तो परमात्मा कहते हैं ये मन के गीत मन में ही पहुंचते हैं, कानों से तो सुन नहीं रहे हैं, लेकिन अंदर अंदर आप बच्चे जब मनमना भव होकर के अंदर ही अंदर खुशी के गीत गाते हो कि बाबा आप मिल गए, सारा जहान मिल गया, मेरा भटकना छूट गया, तो ये जो खुशी के गीत हैं ना, वो मन के गीत मन तक पहुंचते हैं। कानों के गीत इधर मुख के गीत तो कानों तक आते हैं, लेकिन जो मन के गीत मन से हम गाते हैं वो परमात्मा कहते हैं मन ही सुन सकता है, अंदर अंदर आपके मन के गीत सुनाई देते हैं जो बच्चे गा रहे हैं।
जी।
तो ये मन मना भव होना ही जैसे मन से खुशी के गीत गाना है। तो हम गीत गा भी रहे हैं और फिर परमात्मा की तरफ उसका जो रिस्पॉन्स मिल रहा है, मेरे बच्चे मीठे बच्चे, तो वो जैसे गीत हम सुन भी रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो परमात्मा कहते हैं मनमना भव होना माना मन के गीत गाना और मन के गीत सुनना। क्यों पर
सर इसको महामंत्र भी परमात्मा ने कहा।
परमात्मा हम सबको कहते हैं मन मना भव एक मंत्र का रूप है। जैसे मंत्र कोई बार बार जपा जाता है तो वो एक सिद्ध होने लगता है। जैसे ओम ओम का मंत्र जब अंदर अंदर जाप करते हैं तो उस स्वरूप में स्थित हो जाते हैं। परमात्मा कहता है जब बार बार परमात्मा की याद में आप स्थित होते हो तो ये जैसे मंत्र बन जाता है और इस मंत्र से जो सिद्धि चाहो प्राप्त हो सकती है। कहते हैं मंत्र से ये सिद्धि प्राप्त हो गई। पानी हाथ में लेकर के कोई मंत्र जपते हैं और किसी को पिला देते हैं तो उसकी बीमारी ठीक हो जाती है। तो ये एक मन की एकाग्रता, जब मन में एक शुद्ध संकल्प बार बार इमर्ज होता है वो मंत्र का रूप ले लेता है और वो मंत्र रूप का अगर कोई भी संकल्प हम कर लेंगे तो सिद्ध होने लगेगा।
जी।
इसलिए इसको कहते हैं मनमना भव का जो मंत्र है उससे बहुत सारी सिद्धियां प्राप्त हो जाती हैं।
यानी हम परमात्मा को याद करके जो कुछ भी करेंगे, जो भी संकल्प लेंगे, वो सिद्ध हो जाएगा।
इस सिद्ध हो जाएगा और दूसरी आत्माओं को भी उससे कुछ न कुछ प्राप्तियां होने लगेंगी। इसलिए परमात्मा कहते हैं ये मंत्र की रीति से बार बार जब परमात्मा की हम याद में रहते हैं तो संकल्प में वो सिद्धि आ जाती, वो शक्ति आ जाती है जो हम दूसरों के लिए अगर कुछ भी सोच लेते हैं तो उसके जीवन में आ जाती है वो बातें।
परमात्मा कहते हैं कि सभी महामंत्रधारी, महादानी, वरदानी, सतगुरु के बच्चे, मास्टर सतगुरु हो। वह यह कहो कि गुरु पोत्रे हो। पोत्रों का हक ज्यादा होता है। ब्रह्मा के बच्चे तो पोत्रे भी हुए ना, बच्चे भी हो, पोत्रे भी हो। जितने बाप के संबंध उतने आपके संबंध, सर्व संबंध में अधिकारी आत्माएं हो।
वैसे गुरु पोत्रे भी गाए हुए हैं।
जी।
तो परमात्मा कहता है आप सतगुरु के पोत्रे भी हो, क्योंकि सतगुरु परदादा जैसे दादा हो गया, ब्रह्मा बाबा में प्रवेश किया तो ब्रह्मा के बच्चे हुए और शिव बाबा के पोत्रे हो गए। तो हम सतगुरु पोत्रे भी हैं। तो सतगुरु पोत्रों को ये जैसे वरदान मिल गया है कि जो कुछ कर रहे हैं, जो सोच रहे हैं, वो महादानी वरदानी बन करके कर रहे हैं।
जब हम मनमना भव होते हैं तो ये मनमना भव का मंत्र जो है वो सतगुरु पुत्रे सतगुरु समान जब बन जाते हैं तो उनके द्वारा वो सिद्ध होने लगते हैं। तो परमात्मा हम सबको भिन्न भिन्न टाइटल दे रहे हैं कि आप सतगुरु मास्टर सतगुरु भी हो, सतगुरु पोत्रे भी हो। जैसे सतगुरु के वचन वरदान के रूप में लोगों को मंत्र के रूप में प्राप्त होते, ऐसे आप बच्चे जो संकल्प कर रहे हो वो भी सिद्ध होने लगते हैं। इसलिए आपके संकल्प भी मंत्र का रूप ले लेते हैं।
जी, और इसलिए परमात्मा ने ये टाइटल दिए महामंत्रधारी महादानी वरदानी। आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि सौदागर के साथ जादूगर भी हो। सौदा किया है तो इतना बड़ा किया जो और सौदा करने की आवश्यकता ही नहीं। कोई वस्तु का सौदा नहीं किया है, लेकिन वस्तु के दाता का सौदा कर लिया, उसमें तो सब आ गया ना, दाता को ही अपना बना लिया।
जब सतगुरु ही स्वयं हमारा बन गया, भाग्य विधाता हमारा बाप बन गया, तो जब सब संबंध हमने उसके साथ जोड़ लिए, परमात्मा कहता है सौदा किसके साथ किया? सिर्फ सौदा ही नहीं किया, सौदा देने वाला जो है उसको ही अपना बना लिया। तो हम सब इतने बड़े सौदागर जो भगवान को ही हमने अपना बना लिया। तो परमात्मा कहता है आप बच्चों को दूसरा कोई सौदा करने की भी क्या जरूरत रही, जब वो सौदा देने वाला सबका दाता आपका बन गया तो आप तो भरपूर हो गए, माला माल हो गए। इसलिए सौदागर भी हो, और जैसे जादूगर होते हैं ना, कोई को भी कुछ रूप बदल देते, परिवर्तन कर देते, ऐसे आप बच्चों की दृष्टि से कई आत्माओं के जीवन में परिवर्तन आ जाता है।
जी।
तो इसलिए जादूगर भी हो, वो जादू नहीं कर रहे हैं जो जो मंत्र वाला कर रहे हैं दुनिया वाले। परमात्मा कहता है ये अलौकिक जादू है कि आप किसी को भी स्नेह की दृष्टि देते हो, रूहानी दृष्टि देते हो, तो दृष्टि से उसकी सृष्टि, उसका जीवन बदल जाता है। तो इसलिए आप जादूगर भी हो और सौदागर भी हो।
हम्म, आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि इसी स्मृति में रहो कि हम श्रेष्ठ आत्माओं का ऊंचे से ऊंचे बाप के साथ विशेष पार्ट है। तो जैसी स्मृति होगी वैसी स्थिति स्वतः बन जाएगी। परमात्मा कहते हैं कि जो सुनते हो उसको समाते जाओ, जितना समाते जाएंगे उतना प्रैक्टिकल स्वरूप बनते जाएंगे। हर गुण का अनुभव हो, एक एक गुण की अनुभूति कहाँ तक है यह सदा अपने आप को देखो। नॉलेजफुल हैं या अनुभवी मूर्त हैं, यह चेक करो, क्योंकि संगम पर ही हर गुण का अनुभव कर सकते हो।
किसी भी गुण का अनुभव कम हो तो उसके ऊपर अटेंशन देकर अनुभवी ज़रूर बनो।
कई बार हम नॉलेजफुल तो बन जाते हैं, दूसरों को भी ज्ञान अच्छी तरह से सुनाते हैं। परमात्मा कहते हैं नॉलेजफुल के साथ साथ जो कुछ वर्णन करते उसका अनुभव हो, अनुभवी बन करके फिर बोलो। तो अनुभवी बनने के लिए हमें कोई भी ज्ञान की बात का मनन करना है, चिंतन करना है, उसके, उसको प्रैक्टिकल अपने स्वरूप में ला करके देखना है। मान लो अगर हम आत्मा का ज्ञान दूसरों को दे रहे हैं, नॉलेजफुल बन करके कह रहे हैं आप एक आत्मा हो, लेकिन आत्मा समझ करके मैं इन कर्मेंद्रियों से कर्म करा रही हूँ, मैं उसके अनुभव की अथॉरिटी बनी हूँ कि आत्मा समझने से मुझे क्या-क्या फ़ायदे हुए हैं। अगर वो फ़ायदों का हमें अनुभव है कि मैं अगर आत्मिक स्थिति में स्थित हूँ या परमात्मा मेरा साथी है, सर्वशक्तिमान है, वो सर्व गुणों का सागर है, प्यार का सागर है, शांति का सागर है, उसका मैंने अनुभव किया है, तो वो हमारे स्वरूप में आ जाएगा। फिर हमारा जो दूसरी चीज़ों में आकर्षण है वो समाप्त हो जाएगा। तो परमात्मा कह रहे हैं नॉलेजफुल तो बच्चे हैं, लेकिन एक एक गुण के अनुभवी भी बनो। अनुभव एक बहुत बड़ी शक्ति है और अनुभव के आधार से जब आप कोई बात कहेंगे, ज्ञान भी देंगे, तो उनको लगेगा कि हाँ ये हो सकता है, ये किया जा सकता है, इसे बहुत फायदे हैं। तो परमात्मा अपने बच्चों को नॉलेजफुल भी बनाते हैं, ज्ञान दे करके ज्ञान स्वरूप बनाते हैं, लेकिन साथ साथ कहते हैं जो दूसरों को ज्ञान सुना रहे हो उसका अनुभव भी जरूर करो। आपके जीवन से दिखाई दे कि ज्ञानी तो आत्मा ये हैं। उनका देखना, उनका बोलना, उनका चलना, उनका करना, आत्मा हो करके करने से एक लौकिकता आ जाएगी, एक न्यारापन आएगा, बाह्य मुक्ता खत्म हो जाएगी।
जी, आगे बढ़ते हैं। परमात्मा कहते हैं कि जितना अनुभवी मूर्त होंगे उतना फाउंडेशन पक्का होगा, माया हिला नहीं सकेगी। किसी भी प्रकार का विघ्न व समस्या अभी खेल के समान अनुभव होना चाहिए। वार नहीं है, खेल है। तो खेल समझने से खुशी-खुशी पार कर लेंगे और वार समझने से घबराएंगे भी और हलचल में भी आ जाएंगे।
इसलिए कोई भी बात आती है, अगर हमारे पास अनुभव है कि ये जो पेपर या ये विघ्न जो आया है वो हमको आगे बढ़ाने के लिए आया है, ये स्मृति बहुत अंदर से पक्की करनी चाहिए कि कोई भी बातें अगर आ रही हैं तो ये हमारे क्लास को ट्रांसफ़र करने के लिए, आगे उन्नति के लिए आ रही हैं। इसलिए कभी भी वार को वार समझ करके घबराएं नहीं। कोई भी परिस्थिति आई है, कोई भी पेपर आया है, कोई ने कुछ कह दिया है, तो वो भी हमें अनुभवी बनाने के लिए, और अनुभव हमारा आगे बढ़ जाएगा। एक बहुत अच्छी ज्ञान की धारणा है हमारी कि अगर कोई बात मेरे आगे पेपर बन करके आई है, लगता है ये तो मेरे आगे बहुत बड़ा विघ्न है, अगर हम थोड़ा धैर्यता से, शांति से उस बात को सोचते हैं, विचार करते हैं, तो रास्ता भी निकल आता है और साथ-साथ अनुभव की अथॉरिटी हो जाती है कि ये बात ऐसे आई, हमने ऐसे पार कर ली।
दूसरे के आगे जब वो बात आएगी और हमारे पास वो अनुभव होगा कि देखो मेरे आगे आई थी तो मैंने ऐसे पार किया था, तो हम अनुभव से कहेंगे कि तुम्हारे आगे जो बात आ रही है ना, ये लौकिक का पेपर आ रहा है, समाज का पेपर आ रहा है, आर्थिक रूप से पेपर आ रहा है, ये पेपर जो आ रहे हैं इससे घबराओ नहीं, ये माया का वार हो रहा है। आप उसमें कहीं ना कहीं अपने विजय का रास्ता निकाल लो। तो हमारे पास अगर उसका अनुभव है तो आने वालों को भी हम गाइड कर सकेंगे और अनुभव के अथॉरिटी से उनको जब बताएंगे तो वो भी वो विजयी बन जाएंगे, वो घबराएंगे नहीं।
बिल्कुल भाई साहब, आजकल बहुत ज़रूरत है क्योंकि हम देखते हैं कि सामना करने की शक्ति और स्पेशली अधैर्यता इंसान में दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है।
क्योंकि कोई भी बात आती है ना तो सोचने लगता है, अब क्या करूं, अब क्या करूं, अब कैसे करूं। परमात्मा कहता है अधिक सोचने से बुद्धि की जजमेंट पावर खत्म हो जाती है, इसलिए सोचो ज़्यादा नहीं, बात आई है थोड़ा विचार करो, शांति से बैठ करके धैर्यता से परमात्मा की याद, उनका साथ लेकर के आपको कहीं ना कहीं उसका रास्ता दिखाई देगा। अगर तुरंत उतावले होकर के कर लेंगे तो नुकसान हो जाएगा।
हम्म।
अब क्या करूं, कैसे करूं, उलझ गए तो बुद्धि ठीक निर्णय नहीं करेगी। इसलिए बहुत आवश्यक है उस समय बहुत शांति से एक मिनट शांत हो जाओ, बाबा से कनेक्शन जोड़ लो, वो शक्ति का अनुभव करो कि अरे बाबा ने तो इन सब बातों का ज्ञान दिया है कि ये तो आएंगी बातें, क्योंकि बहुत जन्मों के हिसाब किताब चुकते हो रहे हैं। जो पिछले जन्मों में हमने किए हैं कर्म, उन कर्मों का कोई ना कोई खाता जो रहा हुआ है कर्ज के रूप में, वही सामने पेपर बन करके आ रहा है। चाहे संबंधों के द्वारा आ रहा है, चाहे अपने संस्कारों के द्वारा आ रहा है, चाहे कोई व्यक्ति दूसरे व्यक्तियों के द्वारा आ रहा है। अगर आ रहा है तो ऐसा नहीं क्यों आ रहा है, कैसे आ रहा है, इसने ऐसा मेरे साथ क्यों किया। परमात्मा कहता है नहीं, इसके पीछे कोई रहस्य है, तुमने भी उसके साथ कभी ऐसा किया था इसलिए वो आया है। तो धैर्यता से, शांति से परमात्मा का साथ लेकर के उस बात का हम सामना करें और विजयी बन जाएं। तुरंत उतावले हो गए, कुछ बोल दिया तो और संबंध बिगड़ जाएंगे और नया हिसाब किताब क्रिएट हो जाएगा। इसलिए चुकतो करने के लिए हमें बड़ी धैर्यता के साथ, शांति से परमात्मा का साथ लेकर के उसको पार करना चाहिए।
हम्म। आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि थोड़ी सी मेहनत करेंगे तो फल ज्यादा निकल आएगा। इसके लिए एक तो स्थान का वातावरण बहुत पावरफुल बनाओ, ऐसे अनुभव हो जैसे एक चैतन्य मंदिर में जा रहे हैं। ऐसा वातावरण रूहानी खुशबू का हो जो दूर दूर से वायुमंडल आकर्षण करे। वातावरण बहुत ही आत्माओं को खींच सकता है।
क्योंकि जिस स्थान पर हम रहते हैं, बहुत ध्यान देना चाहिए, जहाँ पर ब्राह्मण आत्माएं रहती हैं उस स्थान का वातावरण बहुत आकर्षक हो, बहुत चुंबक की तरह खींचने वाला हो। माना वहाँ पर बहुत अच्छी रूहानियत हो, योग का अच्छा वातावरण हो। जैसे कहीं भी एक मंदिर के अंदर एक अगरबत्ती लगी होती है, सुगंध होती है, तो लोगों को आकर्षण होता है मंदिर का। वहाँ जाते ही शांति का अनुभव होता है, सुख का अनुभव होता है, लगता है बहुत अच्छे स्थान पर हम आ गए। तो परमात्मा कहते हैं आप बच्चे, ब्राह्मण बच्चे जिस जिस स्थान पर रहते हो उस स्थान को एक सुंदर मंदिर का वातावरण बना दो। उसमें रूहानियत हो, बहुत स्नेह हो, अपनेपन की फीलिंग्स हो, तो लोग जो आएंगे उनको लगेगा बहुत अच्छे स्थान पर हम आ गए। खुद भी आएंगे और दूसरी आत्माएं भी खींच करके आएंगी और उस वातावरण से उनको बहुत कुछ प्राप्तियां होंगी। तो रहने वाली आत्माएं जिस स्थान पर रहती हैं उस स्थान को चार्ज करें योग के अच्छे वातावरण से, अच्छे संकल्पों से।
बिल्कुल भाई साहब, आज तो सेवा का जो साधन है और सेवा के जो तरीके हैं बिल्कुल बदल चुके हैं, क्योंकि हम एक ही स्थान पर हैं और देखते हैं कि बाहर जाने की सेवाएं भी आजकल रुकी हुई हैं। तो बहुत ज़रूरत है कि हम मनसा सेवा की इन सेवाओं को और ज़्यादा फैलाएं।
इससे ही वातावरण शक्तिशाली बनेगा। अगर हम भयभीत हैं या हमारे नेगेटिव संकल्प हैं, हमारे हमें कोई प्रकार की चिंताएं लगी हुई हैं, तो लोगों को उस स्थान से शांति का अनुभव कैसे होगा? तो परमात्मा कह रहे हैं सेवा का एक अच्छा साधन है। मनसा द्वारा तो हम वातावरण बना ही रहे हैं, लेकिन जिस स्थान पर रह रहे हैं, मान लो आज तीन चार लोग उस स्थान पर रहते हैं, अब वहाँ पर कोई हंसी मजाक या कोई ऐसे साधारण बातें चलती हैं, तो उन बातों से, वार्तालाप से एक वातावरण क्रिएट हो जाता है। एक वृत्तियों से बनता है, एक वार्तालाप से बनता है। इसलिए हमको बहुत ध्यान देना है, जिस स्थान पर हम रह रहे हैं उस स्थान पर कोई भी व्यर्थ और व्यक्त बातें हो ही नहीं, तब वो स्थान चार्ज होगा, चुंबक बनेगा, रूहानियत का चुंबक बनेगा, एक मंदिर लगेगा। अगर व्यर्थ बातें चल रही हैं, हंसी मजाक चल रही है, संसार समाचार चल रहे हैं, दुनिया भर की बातों को हम लेकर के बैठ करके आपस में पर चर्चा कर रहे हैं, तो वो स्थान नेगेटिव हो गया। उस स्थान पर आने वालों को अच्छे वाइब्रेशन नहीं आते।
जी।
इसलिए चाहे सेवा केंद्र है, चाहे हम अपने घर हैं, जहाँ पर भी हम रह रहे हैं, उस स्थान को एक पवित्र आश्रम बनाना, एक मंदिर बनाना, वो हर एक की जवाबदारी है। और उस जवाबदारी को अनुभव करते हुए बहुत अच्छे अंतर्मुखता के बहुत शुद्ध संकल्प करना और अच्छे बोल बोलना, उमंग उत्साह दिलाना, खुशी में रहना, खुशी का वातावरण बनाना, इससे लोगों को खिंचाव होगा और वो आत्माओं को शांति का, प्यार का, अपनेपन का अनुभव होगा।
जी, जैसे परमात्मा कहते हैं कि ब्रह्मा और शिव बाबा भी आपस में बहुत चिटचैट करते हैं। वह कहते हैं वहाँ मेरे बच्चे, और वह भी कहते वहाँ मेरे बच्चे। इस समय चिटचैट करते हैं, जब चाहे तब कर सकते हैं। बिजी भी हैं और सारा दिन फ्री भी हैं, स्वतंत्र भी हैं और साथी भी हैं। जब हैं ही कंबाइंड तो अलग कैसे दिखाई देंगे? अलग कर सकते हो आप?
आप अलग करेंगे वह आपस में मिल जाएंगे। जैसे बाप दादा का आपस में कंबाइंड रूप है, तो आपका भी है ना, आप भी बाप से अलग नहीं हो सकते।
ये अनुभव बढ़ाना चाहिए। और इसमें शिव बाबा और ब्रह्मा बाबा तो दो ही आपस में कंबाइंड है, लेकिन हम तीन हो सकते हैं क्योंकि बाप दादा है।
जी।
जब बाप दादा दो आपस में कंबाइंड है और हम उनको दोनों को प्यार से याद करें, वो दोनों कहते हैं मेरे बच्चे। जब हमारे दो बाप हैं और दोनों इस समय कंबाइंड हैं, तो हम एक को याद करके उसके साथ कंबाइंड हो या दोनों को बुला करके कंबाइंड हो जाए।
हम्म।
विचार करने की बात है। एक बाबा ने और महावाक्य मुरली सुनाई है कि बच्चे तुम मास्टर त्रिमूर्ति हो, त्रिमूर्ति बन करके परमात्मा के साथ का अनुभव करो। तो आत्मा एक ज्योति बिंदु है, एक तरफ शिव बाबा एक तरफ ब्रह्मा बाबा, उनके साथ हम दोनों, तीनों के साथ जैसे दोनों के बीच में कंबाइंड है। तो ऐसा त्रिमूर्ति बन करके अगर आप किसी को लाइट दो, स्नेह की शक्ति दो, तो तुरंत उसको साक्षात्कार हो जाएगा। तो बाबा का जब हम आह्वान करते हैं, उनके कंबाइंड स्वरूप का जब हम अनुभव करते हैं, तो केवल एक निराकार को अभी हम आह्वान नहीं कर रहे हैं, हम बाप दादा का आह्वान करते हैं। दोनों समान हैं, उनको तो हम अलग कर ही नहीं सकते हैं। अगर हम कहें हमने शिव बाबा का आह्वान किया और हम उनके साथ कंबाइंड हो गए तो ब्रह्मा बाबा कहाँ चला गया।
हम्म।
तो संगम युग पर हम बच्चों का ये भाग्य है कि हम त्रिमूर्ति लाइट बन करके, त्रिमूर्ति बन करके अन्य आत्माओं की सेवा कर सकते हैं और बहुत निर्भय स्थिति में रह सकते हैं कि स्वयं भगवान और उनका सबसे अनन्य रत्न, उनका बच्चा अति प्रिय ब्रह्मा बाबा आदि पिता, वो दोनों शक्तियां हमारे साथ हैं और संगम पर हम उनके साथ कंबाइन रहते हैं। कोई भी हस्ती मुझ आत्मा को डगमग नहीं कर सकती। इसलिए परमात्मा कहता है मास्टर त्रिमूर्ति बन करके रहो।
सब कैसे पता चले कि हम त्रिमूर्ति स्थिति में हैं?
जब उनके गुणों के अनुभव होने लगेंगे। शिव बाबा सर्वशक्तिवान, पतित पावन, बहुत बड़ी हस्ती, वो हमारे साथ कंबाइंड है तो हमारी इम्प्योरिटी खत्म, व्यर्थ विचार सब खत्म। और ब्रह्मा बाबा जो एकदम आदि पिता है, बहुत रहम दिल माँ के रूप में भी है, वो हमारे संस्कार जब जागृत होने लगते हैं, संस्कारों से पता चलता है ये कंबाइंड है। एक तरफ माँ के संस्कार हैं, आदि पिता के हैं, और दूसरी तरफ परम पिता के हैं। वो दोनों संस्कार अगर आत्मा के अंदर भरते जा रहे हैं और दोनों संस्कार हमारे प्रैक्टिकल में दिखाई देते हैं, तब अनुभव होता है कि हम त्रिमूर्ति हैं। अगर वो संस्कार नहीं है, उनका साथ नहीं है, तो साथ के द्वारा जो संग का रंग लगना चाहिए वो नहीं लगा। अगर हम साथ रह रहे हैं, हम कंबाइन रह रहे हैं, तो कुछ तो उसके असर, उसका रंग दिखाई देना चाहिए।
जी।
तो त्रिमूर्ति हैं तो एक तरफ एकदम प्योरिटी की पवित्र वाइब्रेशन आएंगे और दूसरी तरफ एक रहम, दया, करुणा की जो भावनाएं उत्पन्न होंगी, वो दोनों हमारे जीवन से दिखाई देंगे।
बिल्कुल बिल्कुल भाई साहब, आज हमने समझा कि कैसे हम मास्टर त्रिमूर्ति बनकर विश्व सेवा करें और कैसे सतगुरु द्वारा मनमना भव का मंत्र लेकर विश्व कल्याण की सेवा करें।
सब स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ओम शांति।
दर्शकों, आज ईश्वरीय महावाक्यों में हमने समझा कि सदा अलौकिक खुशी में रहने के लिए हमें स्मृति रहे कि हम महामंत्रधारी, महादानी, वरदानी सतगुरु के बच्चे मास्टर सतगुरु हैं। परमात्मा ने कहा कि यदि याद रहे कि हम श्रेष्ठ आत्माओं का पाठ ऊंचे ते ऊंचे परमात्मा के साथ है, तो जैसी स्मृति वैसी स्थिति स्वतः ही बन जाएगी। परमात्मा ने कहा कि संगम युग पर हमें सर्व ईश्वरीय गुणों का अनुभवी मूर्त बनना है। यदि अनुभव का फाउंडेशन पक्का है तो हमें कभी भी माया हिला नहीं सकती। दर्शकों, आज के एपिसोड से संबंधित यदि आपके मन में कोई प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratan at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और अव्यक्त वाणी के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाजत। ओम शांति।
मुख्य सार, मेहनत कम फल ज्यादा निकले, इसके लिए वायुमंडल को रूहानी बनाओ तो सब बातें स्वतः ठीक हो जाएंगी। वायुमंडल को शक्तिशाली बनाने के लिए याद के प्रोग्राम रखो, आपस में उन्नति के लिए रूह रेहान और धारणा की क्लासेस रखो, स्नेह मिलन करो, एकमत और एक रस होकर रहो। आपने बाप को नहीं ढूंढा, लेकिन बाप ने आपको ढूंढा है। संगम पर ही हर गुण का अनुभव कर सकते हो। जितना अनुभवी मूर्त होंगे उतना फाउंडेशन पक्का होगा।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratan at Godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता ब्रह्मा कुमारीज ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए godlywood studio से संपर्क करें।